हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज होली के लिए हम पापड़ बनाने वाले हैं। तो आज हम पापड़ बनाने वाले हैं टमाटर के। तो टमाटर के पापड़ बनाने के लिए हमने पके पके टमाटर को पीस लिया है और उसे मैं छान लेती हूँ। छानने से ये होता है कि उसके छिलका और बीज निकल जाते हैं। इसको मैं छलनी में छान रही हूँ। इसका हमें सिर्फ गूदा निकालना है। टमाटर का जूस हमने छान लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैदा मिला देती हूँ। टमाटर और मैदा के पापड़ बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होते हैं, खट्टे मीठे। अगर आप ज़्यादा खट्टे मीठे रखना चाहती हैं तो आप ज़्यादा टमाटर पीस लें। हमने कम ही पीसा है, इसलिए कि हमें पापड़ थोड़े बनाने हैं। मैदा को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ। पानी अभी कम है। और इसमें मैं थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर मिला देती हूँ ताकि इनका कलर अच्छा हो जाए।
का
टमाटर और मैदा का घोल हमें पतला ही रखना है, गाढ़ा नहीं रखना है। और इसमें हमने पानी कम से कम पाँच छः कटोरी मिलाया है। और इसे पकने के लिए हमने गैस पर रख दिया है और इसमें हमने थोड़ा सा नमक डाला है। पापड़ में नमक कम ही डालना होता है। और ये हम इसमें जीरा डाल देते हैं और इसे मैं बराबर चलाते हुए पका लेती हूँ।
वो कुत्ता आ जाता है।
इसे बराबर चलाते रहना है ताकि तली में पकड़े नहीं। आप लोग देख सकते हैं पेस्ट हमारा काफ़ी हद तक गाढ़ा होने लगा है। अभी एकदम गाढ़ा नहीं हुआ है। अब मैं इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देती हूँ। लाल मिर्च हमारी कुटी हुई है, आप चाहें तो ना डालें। अब टमाटर और मैदा का पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। इतना पतला ही हमें रखना है, इससे गाढ़ा नहीं रखना है। अगर इससे गाढ़ा हो जाएगी तो पापड़ अच्छे से फूलेंगे नहीं। अब इसे हमने हल्का सा ठंडा कर लिया है, ज़्यादा ठंडा नहीं करा है। और इसे मैं अब दूसरे बर्तन में निकाल कर पापड़ बना लेती हूँ। धूप में हमने एक पॉलीथीन बिछाई, उसी पर मैं पापड़ बना रही हूँ। अगर आप बड़े पापड़ रखना चाहती हैं तो आप दो दो चम्मच से डालकर बनाइए। मैं छोटे पापड़ बना रही हूँ इसलिए मैं एक एक चम्मच डाल रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे कितने अच्छे और गोल गोल बन रहे हैं।
गोल गोल करना।
इसी तरह से मैं बहुत सारे पापड़ बना लेती हूँ। इस तरह से पापड़ हमारे झटपट बन जाते हैं। अरे पापड़ हमारे एक तरफ सूख गए हैं, अब मैं इन्हें दूसरी तरफ उलट देती हूँ ताकि अच्छे से सूख जाएं। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे बहुत अच्छे से उलट रहे हैं। पापड़ हमारे बहुत मोटे नहीं बने हैं, ना ज़्यादा पतले हैं, बढ़िया बने हैं। पापड़ को हमने उलट दिया है। अब मैं इन्हें अच्छे से दो दिन तक धूप में सुखाकर इन्हें तलकर दिखाऊंगी। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे बहुत अच्छे से सूख गए हैं। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे कितने अच्छे बने हैं। अब मैं इन्हें तल लेती हूँ।
पापा कहते
तलने के लिए हमने तेल गर्म होने के लिए पहले ही कढ़ाई में रख दिया था। तेल हमारा अच्छे से गर्म है। अब मैं पापड़ फ्राई कर लेती हूँ। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे कितने अच्छे से फूल रहे हैं।
पापा
पापड़ हमारे दोगुना साइज के हो रहे हैं। पापड़ हमारे बहुत अच्छे और कुरकुरे बने हैं। आप लोग भी इस तरह से एक बार पापड़ बनाकर ज़रूर देखिए।
पापा।
इसी तरह से मैं और पापड़ तल लेती हूँ। पापड़ हमारे बहुत ही अच्छे और कुरकुरे बने हैं और जितनी हमने ज़रूरत थी हमने उतने पापड़ तल लिए हैं। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।